दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं उर्मिलेश। दोस्तों, अक्सर विजयादशमी यानी दशहरा अभी बीता है और दशहरे के मौके पर अक्सर बधाई शुभकामना के जो संदेश आते हैं उनमें हर बार ये कहा जाता है कि रावण का जलाया जाना या जलना बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक है यह त्यौहार। तो इस त्यौहार को एक सिंबल के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है कि ये अच्छाई की जीत है। लेकिन दोस्तों, अगर हम रियल रियलिटी में अगर देखें, असलियत में देखें, तो हमारे समाज में इतने वर्षों से, इतने दशकों से, न जाने कब से रावण जलाया जा रहा है, बुराई का प्रतीक। लेकिन अगर देखिए आप, बुराई का प्रतीक जिसे कहा जाता है, लेकिन अगर देखिए तो अच्छाई की जीत कहाँ हो रही है? अगर आप देखें तो समाज में बुराइयाँ बढ़ती जा रही हैं, विभेद बढ़ते जा रहे हैं, असमानता बढ़ती जा रही है, असहिष्णुता बढ़ती जा रही है, भेदभाव बढ़ता जा रहा है, अन्याय बढ़ता जा रहा है। तो भारत के संविधान में हम पीछे की बात छोड़ दें, हम स्वतंत्रता के बाद जब हमने एडॉप्ट किया कॉन्स्टिट्यूशन, तब से बात शुरू करें, जब एक आधुनिक भारतीय राष्ट्र की आधारशिला रखी गई, हमें भ्रातृत्व स्थापित करना था, हमें समतामूलक समाज स्थापित करना था, हमें से, सेकुलर डेमोक्रेटिक एक स्टेट बिल्ड करनी थी, लेकिन हम सभी क्षेत्रों में पिछड़ रहे हैं और इसके लिए आंकड़ों की ज़रूरत नहीं है। अगर आप आंकड़े देखिए, स्वयं सरकारी आंकड़े, तो इसमें सब कुछ साबित हो जाएगा कि कितनी गैर बराबरी बढ़ी है, अपराध किस तरह से हो रहे हैं। लेकिन बहरहाल हम इस पर आज बात नहीं करेंगे। हम बात करेंगे कि दशहरा या विजयादशमी के मौके पर अपने देश में जो बहुत सारे समारोह होते हैं, बहुत सारे धार्मिक होते हैं, सांस्कृतिक होते हैं, राजनीतिक और सांगठनिक भी होते हैं। तो दोस्तों, उसमें एक समारोह ऐसा होता है जिसकी इन दिनों, खासकर पिछले आठ सालों से तो बहुत चर्चा है, और वह है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, जिसे भारतीय जनता पार्टी का वैचारिक आधार संगठन माना जाता है या मातृ संगठन माना जाता है। तो RSS का नागपुर में जो विजयादशमी के अवसर पर मुख्य या बहुत ही विशेष किस्म का समारोह होता है, वो इस बार भी संपन्न हुआ। खूब सुर्खियाँ बटोरी मोहन भागवत जी की स्पीच ने खास तौर पे, और टेलीविजन, अखबार, हर जगह हेडलाइंस, हर जगह जो काफ़ी महत्वपूर्ण ढंग से उसको छापा गया अखबारों में और दूरदर-, दूरदर्शन पर, टेलीविज़न पर, news चैनलों पर हर जगह दिखाया गया।
इस बात की भी बहुत चर्चा है कि इस बार आ, जो समारोह हुआ उसमें बहुत वर्षों के बाद, जैसा कि मोहन भागवत जी ने बताया कि अतीत में कभी ऐसा हुआ होगा कि कोई महिला किसी विशेष समारोह में आमंत्रित रही होंगी, लेकिन हम लोगों की याददाश्त में कभी कोई महिला विजयादशमी के इस समारोह में कभी बुलाई गई हो, याद नहीं है कम से कम हमें। लेकिन इस बार आ, संतोष यादव जो एवरेस्ट पर चढ़ चुकी हैं कई बार, आ, उसको फतह कर चुकी हैं और विजेता हैं, उनको बुलाया गया, जो आईटीबीपी की ऑफिसर भी रही हैं, उनको विशेष रूप से आमंत्रित किया गया था। जैसे आपको याद होगा एक दौर में प्रणब मुखर्जी साहब को आमंत्रित किया गया था। तो ये जो समारोह था इसमें इसीलिए हो सकता है संजोग कि मोहन भागवत जी ने महिलाओं के कॉन्टेक्स्ट में बहुत सारी टिप्पणियां की हैं, महिला स्वतंत्रता की बात की है उन्होंने। अभी अलग बात है कि जो अखबारों में खबरें छपी हैं या टेलीविजन पर जो दिखाया गया उसमें मोहन भागवत की ही स्पीच केवल है जो RSS के चीफ हैं। संतोष जी की कोई स्पीच का कोई हिस्सा देखने को नजर नहीं आया, कम से कम मेरी निगाह से नहीं, गुजरात प्रमुख अखबारों में, कि उन्होंने क्या बात कही, और अगर कहीं छपा भी होगा तो बहुत संक्षेप में छपा होगा। तो मोहन भागवत जी ने जो कहा उसी पर हम आएंगे, क्योंकि हमें लगता है कि संतोष यादव जी को वहां पर एक प्रतीक के तौर पे, टोकनिज्म के तौर पे पेश किया गया कि देखिए हम महिलाओं को भी सामने लाते हैं, क्योंकि RSS में महिला रिप्रेजेंटेशन आप जानते हैं उसके नेतृत्व में कभी नहीं रहा है और आज भी नहीं है। उसका जो भी ढांचा है टॉप, उसमें कभी भी कोई महिला, क्या उसमें दलित, ओबीसी, माइनॉरिटीज कम्युनिटी के लोग कभी नहीं रहे हैं। और बल्कि यूं देखा जाए तो सिर्फ और सिर्फ आ, आ, जो टॉप आ, जो वर्ण हैं वर्णाश्रम धर्म व्यवस्था के, उसी से जुड़े लोग जो हैं आमतौर पे संघ के शीर्ष पदों पर चुने जाते रहे हैं। और केवल एक बार ऐसा मौका आया था जब एक आ, गैर आ, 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 ब्राह्मण समुदाय के व्यक्ति को सर संघ चालक बनने का मौका मिला था, जब राजेंद्र सिंह रज्जू भैया जो उत्तर प्रदेश के थे, जो बहुत ही शीर्ष और वरिष्ठ नेता थे RSS के, उनको चुना गया था। वरना आमतौर पे जो एक ही समुदाय, एक ही वर्ण के लोग इस पद पर सबसे टॉप पोजीशन पे रहते रहे हैं। और जो टोटल कार्यकारिणी है उसमें भी आमतौर पे उच्च वर्णों के लोग ही रहे हैं। कुछ एक रिप्रेजेंटेशन हाल के दिनों में देने की कोशिश की जा रही है, लेकिन इस बार RSS ने अपने समारोह में एक महिला को आमंत्रित किया, संगठन के ढांचे में नहीं, सिर्फ गेस्ट के रूप में, और वह भी ओबीसी कम्युनिटी की।
अब ये बड़ा दिलचस्प है और इसको लेकर तरह-तरह की बातें कही जा रही हैं, लेकिन दोस्तों अगर आप इसको पूरे पर्सपेक्टिव में देखिए तो ये टोकनिज्म के अलावा एक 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 प्रतीकात्मक ढंग का जो एक की की जो एक राजनीति या एक शैली जो RSS बीजेपी की है उससे ज़्यादा कुछ नहीं है। जैसे आपको याद होगा कुछ समय पहले की बात है जब मोदी जी की कैबिनेट का एक्सपेंशन हुआ तो बताया गया कि इसमें 22-23 इतने इतने संख्या में ओबीसी शामिल किए गए हैं। लेकिन अगर आप देखिए कि जो भारत का जो ओबीसी कम्युनिटी है उसके जो इंटरेस्ट हैं, उसके जो हित हैं, उसके जो कंसर्न्स हैं, उसके जो सरोकार हैं, उनको एड्रेस करने के मामले में ये पार्टी या इस पार्टी के दौरान जो बहुत बड़े-बड़े फैसले हुए हैं उसमें वो बिल्कुल निगेटिव दिशा उसकी है, बिल्कुल निगेटिव दिशा है। तो ये बड़ा दिलचस्प है। अभी संजोगवश है, हालाँकि जुडिशरी के बारे में हम ये नहीं कह सकते कि वो गवर्नमेंट के कंट्रोल में है, लेकिन अब संजोग देखिए देखिए कि जिस दिन आ, ये आ, बहुत सारी बातें आ, सर संचालक कह रहे थे आ, कि उन्होंने जैसे कहा एक बड़ी दिलचस्प बात कि जाति के आधार पर विभेद करना अधर्म है, समाज में सभी के लिए मंदिर, पानी और श्मशान एक होना चाहिए। ये मोहन भागवत की स्पीच का एक हिस्सा है। लेकिन अब सवाल इस बात का है कि इसमें न्याय और बराबरी कहीं नहीं है, केवल है मंदिर मिलना चाहिए बराबरी का, यानी मंदिर में प्रवेश सबका हो जाए, पानी मिलना चाहिए, श्मशान, लेकिन बराबरी और न्याय नहीं इसमें है। और एक अजीब दिलचस्प बात है कि विजयादशमी को मोहन भागवत जी ने ये स्पीच दी जाति विभेद खत्म करने का, और एक दिन पहले नवमी के दिन बिहार के हाई कोर्ट में एक बड़ा दिलचस्प फैसला आया, और वो फैसला था कि वहां पर जो लोकल बॉडीज इलेक्शंस होते हैं, जो इनफैक्ट वहां पर घोषित हो चुके थे और इलेक्शन की सारी तैयारी चल रही थी, और उसी में जो अति पिछड़ा समाज है वहां का, बिहार का अति पिछड़ा, उसका जो रिजर्वेशन वर्षों वर्ष से चला आ रहा था वो हाई कोर्ट के आदेश के बाद खत्म कर दिया गया, और इस तरह से इलेक्शन की प्रोसेस ही वहां पर अब रुक गई है। ये भी एक घटना घटी। ऐसी बहुत सारी घटनाएं हैं। जैसे आपको याद होगा बिहार के एक चुनाव के ऐन पहले रिजर्वेशन को लेकर स्वयं मोहन भागवत जी ने जो स्पीच दी थी आरक्षण को लेकर, और उसमें उन्होंने कहा था कि ये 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 सब चीज़ें गैर जरूरी हैं वगैरह, इसको लेकर काफ़ी बावेला मचा था। और ये भी अनायास नहीं है कि RSS और जनसंघ, बीजेपी का पूर्व पुराना अवतार, और भारतीय जनता पार्टी भी, उन्होंने आमतौर पे आरक्षण की धारणा का, यहां तक कि जब मंडल कमीशन की सिफारिशें सामने लाई गई थी उस वक्त भी इन्होंने विरोध किया था।
और कई जगह तो जुलूस निकाले थे, खासकर भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने। उसमें से एक जुलूस का को तो मैंने रिपोर्ट किया था नवभारत टाइम्स के उस समय रिपोर्टर के तौर पे। तो ये भी स्थिति है। अब इसके अलावा उन्होंने जो कही बातें, कुछ बहुत महत्वपूर्ण बातें उन्होंने कही हैं। जैसे कहा कि आ, महिलाओं के बारे में, अब औरतों के हक की उन्होंने चिंता जताई है इस बार। सवाल इस बात का है कि जिस संगठन में औरतों का रिप्रेजेंटेशन नहीं है, टॉप टॉप जो उसकी कमेटी है, यहाँ तक कि संघ के संपूर्ण संरचना में महिलाओं की भागीदारी बहुत ही नगण्य रही है, इधर थोड़ी बढ़ाने की कोशिश की जा रही है, पहले तो बिल्कुल ही नहीं थी, लेकिन टॉप पोजीशन में कभी नहीं रही है, आज भी नहीं है। महिलाओं के बारे में आज स्वयं मोहन भागवत जी जो बात कह रहे हैं उसके ठीक उलट बातें उन्होंने पहले भी कही हैं, बहुत सारी कही हैं। इंदौर में जैसे उन्होंने शादी के बारे में जो बयान दिया था, पूरे देश में उसकी चर्चा हुई थी। उन्होंने कहा कि शादी तो एक कॉन्ट्रैक्ट है, उसमें पति को जो मेहनत करनी पड़ती है, श्रम करना पड़ता है और अपना जो भी उनका उनका मतलब था कि धंधे करने पड़ते हैं, अपना काम करना पड़ता है और फिर वो जो कमा कर लाता है उससे पत्नी घर चलाती है, पत्नी का काम घर चलाना है। इस तरह की बातें उन्होंने कही थी। अब हमारा ये कहना है कि जैसे उन्होंने मुस्लिम्स के बारे में, जैसे हाँ, उन्होंने एक बड़ी दिलचस्प बात कही कि विदेशी जो आक्रांता आए थे उस समय जो औरतों पर बंदिशें लगी थीं वो तो ठीक है, लेकिन इस क्यों और बंदिशें ये कायम रहीं लगातार, इनको नहीं रहना चाहिए था, बराबरी का हक मिलना चाहिए था, फिफ्टी फिफ्टी का पार्टिसिपेशन होना चाहिए था। ये सब बातें इस बार उन्होंने कही। तो संतोष जी चूंकि आमंत्रित थीं एक महिला के तौर पे, हो सकता है कि यह भी एक आ, महिलाओं को आकृष्ट करने के लिए RSS ने ये आह्वान किया हो। लेकिन अब सवाल इस बात का है कि वो ये कह रहे हैं कि विदेशी आक्रांताओं के आने के बाद, यानी इसको भी उन्होंने कहीं ना कहीं जोड़ा किसी खास कम्युनिटी से, तो ये बंदिशें चालू हुई। लेकिन अब कौन उनसे सवाल करे कि मंदिरों में देवदासी प्रथा कब शुरू हुई, देवदासी प्रथा कब शुरू हुई और उसको रोकने की कोशिश किस किन संगठनों ने की थी। दलितों के साथ जो उत्पीड़न होता था या होता है, उनको रोकने में किन संगठनों ने इस देश में काम किया है। अब वो मुस्लिम के बारे में कह रहे हैं, मुस्लिम्स के बारे में भी उन्होंने नए ढंग से कुछ बातें कही हैं, लेकिन आपके कहने और आपके करने के बीच कितना फर्क है। मॉब लिंचिंग जब होती थी और अभी भी कभी-कभी चर्चा होती, अब उस, उस, उसकी घटना घट जाती है कोई, लेकिन एक दौर में सिलसिला सा बन गया था। आप यानी RSS ने मॉब लिंचिंग पर क्या कोई स्टैंड ऐसा लिया कि मॉब लिंचिंग बिल्कुल किसी कीमत पर बर्दाश्त नहीं की जाएगी?
चलिए वो तो कुछ पुरानी बात है, कुछ बात साल पहले की बात है। bilkis bano, गुजरात का मामला, bilkis bano के परिवार के साथ जो कुछ हुआ, जो हत्यारे और बलात्कारी थे, जिनको सजा हुई थी, कोर्ट से सजा हुई थी, उनको 15 अगस्त के दिन बाइज्जत रिहा कर दिया गया सरकारी आदेश पर। सरकारी आदेश पर। क्या RSS ने कहा कि ये औरत पर जुल्म है? ये औरत पर हुए जुल्म के साथ और ज्यादा घिनौना काम किया जा रहा है सरकारी स्तर पर, इसको नहीं किया जाना चाहिए? क्या RSS ने ऐसा कहा? नहीं कहा। तो क्या ये जो बात की जा रही है, जो कहा जा रहा है, उसके कहने का क्या मतलब है? क्या वो प्रैक्टिस में आपके है? क्या वो आपके व्यवहार में है? तो ये एक बुनियादी जो फर्क नजर आता है। अब आप कहते हैं कि एक समरसता होनी चाहिए समाज में, आप कहते हैं कि समरसता होनी चाहिए। क्या RSS ने आज तक मनुस्मृति को कभी खारिज किया? मनुस्मृति के पक्ष में बोलने वाले बहुत सारे जो लोग इस देश में हैं जो अपने को हिंदुत्ववादी कहते हैं, हम ये नहीं कह रहे हैं कि वो RSS के पदाधिकारी हैं, हमारे पास ऐसी कोई आ, आ, वो नहीं है, लिस्ट नहीं है, लेकिन अपने आप को हिंदुत्ववादी कहने वाले लोग अगर इस देश में मनुस्मृति को आज भी डिफेंड करते हैं तो उस पर RSS का क्या स्टैंड है? क्यों नहीं RSS एक बार कहता है कि मनुस्मृति आज के समाज के लिए या कभी किसी भी समाज के लिए एक कलंक रही है? क्यों नहीं वो कहती? उसे कहना चाहिए RSS को। तो आप समरसता की बात करते हैं और दूसरी तरफ जो हमारे समाज में, हमारे लोगों के मानस में जो बरसों बरस से जो वितृष्णा, जो घृणा, जो नफरत बनाई गई है, जो विषमता की खाई खोदी गई है, उस पर बिल्कुल खामोश हो जाता है RSS. तो ऐसे कैसे चलेगा? तो शब्द और कर्म में जो फर्क है, जो भेद है, वो भयानक है। आप समरसता की बात कर रहे हैं और यह भी अब कहा जा रहा है कि मुस्लिम जो लोग हैं उनके बगैर कैसे hindu rashtra अमल में आ सकता है, उनको इनकारपोरेट करके उनको लेकर ये hindu rashtra बनेगा, यह भी कहीं आया है इस तरह की बात।
फिर बार बार यह कहना कि पॉपुलेशन उनकी जो है वो औसत उसका बढ़ता जा रहा है, इम्बैलेंस पैदा हो रहा है समाज में, असंतुलन पैदा हो रहा है, हिंदू एक दिन माइनॉरिटी में चला जाएगा। ये किस जमाने की बात कर रहे हैं और ये क्यों बातें कर रहे हैं? बहुत सारे लोग ऐसे ऐसी बातें करते हैं, उन पर भी क्यों नहीं RSS रिस्ट्रिक्शन लगाता है कि भाई कोई हिंदुत्ववादी संगठन चाहे जो भी हो, क्योंकि संगठनों के आपस में एसोसिएशंस का किसी को नहीं मालूम, लेकिन जो हिंदुत्ववादी संगठन है उनको क्यों नहीं क्लियर मैसेज RSS देता है, क्यों नहीं भारत सरकार की ओर से मैसेज जाता है कि ये बातें नहीं की जानी चाहिए समाज में समरसता कायम करने के लिए। आबादी का असंतुलन कैसे हो जाएगा? अभी इस देश में भारत सरकार की जो पिछली जनगणना है उसके हिसाब से 14.2% लोग मुस्लिम हैं इस देश में, 14.2%, और हिंदू पॉपुलेशन 80% है, 79.80% यानी 80% के आस, आसपास। किस असंतुलन की बात कर रहे हैं आप? तो मुझे लगता है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ बड़ी शक्ति बन गया जरूर है। यह मैं मानता हूं कि उसके पास बहुत बड़ा तंत्र है, बहुत बड़ा संगठन है, मौजूदा जो सरकार है जनता द्वारा चुनी सरकार है, लेकिन उसको निर्देशित करने वाली सबसे बड़ी शक्ति RSS है, इसमें भी कोई दो राय नहीं। मैं समझता हूं कि मोहन भागवत जी या RSS का जो नेतृत्व है उस पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। अगर सचमुच उनको तनिक भी अपने देश से मोहब्बत है, प्रेम है कि इस देश को समृद्ध और सुखी बनाने के लिए, शांतिपूर्ण एक समाज बनाने के लिए ये जरूरी है कि जातियों के बीच, धर्म के अवलंबियों के बीच, अलग-अलग जो कम्युनिटीज हैं इनके बीच कटुता नहीं होनी चाहिए, प्रेम होना चाहिए, सहिष्णुता का माहौल होना चाहिए। आखिर ये जो चीज है पिछले 8 सालों में अगर बढ़ी है, कटुता बढ़ी है, विभेद बढ़ा है, तो क्यों बढ़ा है? इसलिए बहुत बड़ा सवाल है कि RSS जो कह रहा है और समाज में जो हो रहा है, शासन प्रशासन मशीनरी उसके स्तर पर जो चीजें हो रही हैं, उन दोनों में बहुत बड़ा भेद है। इस भेद को कौन मिटाएगा? इसलिए राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के इस बार के विजयादशमी के समारोह पर ये जो बहुत सारी जो प्रतिक्रियाएं आ रही हैं उसमें मिलीजुली प्रतिक्रियाएं हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि RSS जो समाज के उत्पीड़ित हिस्से हैं, खासकर दलित, आदिवासी, ओबीसी, इन समुदायों में बहुत काम कर रहा है, लेकिन सवाल इस बात का है कि वो समावेशी विकास के लिए काम कर रहा है या सिर्फ कुछ प्रतीकों को खड़ा करके इन समाजों से टोकनिज्म के जरिए, जैसे मंत्रिमंडल में कुछ लोगों को जगह दे देना, लेकिन उस पूरे समाज, पूरे समुदाय के व्यापक हितों की अनदेखी करना। तो ये जो एक टोकनिज्म है जो दिखाई देता है इस समारोह में भी, मैं समझता हूं कि कहीं ना कहीं हमारे देश के बहुत सारे राजनीतिक दलों के पास या बहुत सारे संगठनों के पास जो एक व्यापक समावेशी विकास की दृष्टि नहीं है और उसके एवज में उसको उसको एक तरह से रिप्लेस वो करते हैं टोकनिज्म से और कुछ प्रतीकात्मक ढंग के कदमों से, ये वही है। और RSS, मैं समझता हूं, या बीजेपी टोकनिज्म और प्रतीकों के जरिए राजनीति में अपनी जगह बनाना चाहता है, क्योंकि बहुत सारे जो दलित, आदिवासी, ओबीसी समाजों के बीच से उभरने वाले संगठन हैं वो स्टेगनेशन, एक गतिरोध के शिकार हैं और उनके नेतृत्व पर उनके अंदर से भी कुछ सवाल उठ रहे हैं। RSS इसको यूटिलाइज करना चाहता है, इस अपॉर्चुनिटी को, क्योंकि दूसरे जो संगठन हैं वो इस दिशा में शायद उतने सक्रिय नहीं हैं। एक समावेशी विकास को लेकर एक समानता का, का, का जो एक बर्ताव होना चाहिए, एक समतामूलक समाज के लिए जो एक लड़ाई या संघर्ष होना चाहिए, जो मेहनत होनी चाहिए, जो, जो लगातार उसके लिए कोशिश होनी चाहिए, उसमें जो कोताही है दूसरे संगठनों की, उसका फायदा RSS उठाना चाहता है। तो दोस्तों, इन्हीं शब्दों के साथ आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।